हेलो फ्रेंड, मैं हूं Ganesh kumar, गणेश टिप्स में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक न्यूज़ जो है आज का जो बहुत ही बेकार न्यूज़ है, यानी कि बहुत बैड न्यूज़ है, क्योंकि आज जो परीक्षा जो हो रहा था samajik vigyan का, I mean social science का जो हो रहा था, samajik vigyan का जो एग्जाम चल रहा था, जिसका आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मैट्रिक, मैट्रिक की samajik vigyan की परीक्षा रद्द, सुबह पेपर हुआ था लीक, ठीक है। जो सुबह में जो पेपर जो हुआ था वो लीक हो गया है, तो इसका, इसका जो है एग्ज़ाम जो रद्द कर दिया गया है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एग्ज़ाम कब होने वाला है इसका अगला, और मैं अभी आपको सबसे पहला वीडियो बना करके दे रहा हूं। तो दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ पे देखेंगे तो मैं आपको दिखा दूं कि ये हिंदुस्तान का है, ठीक है। आप यहाँ पे देखिएगा कि ये हिंदुस्तान का है, कि फेक नहीं है, जो आज संसद में भी चर्चा चलाए थे, और इसका जो अहम भूमिका है रद्द करवाने में यह है हमारे तेजस्वी जी का, क्योंकि वही अब संसद में मुद्दा उठाए हुए थे कि पेपर लीक हुआ है। और आज पेपर तो ऐसे हर रोज़ लीक हो ही जाता है बिहार बोर्ड का, जो कि ये बहुत ही घटिया है इसका। लेकिन आपको बता दें कि आज का जो पेपर जो लीक हुआ था वो काफ़ी देर पहले हो गया था। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि इसको आप पढ़ने के लिए पढ़ सकते हैं, इसका भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा। पढ़कर बताता हूँ कि बिहार बोर्ड, ठीक है, बिहार में मैट्रिक samajik vigyan विषय की परीक्षा रद्द हो गई है। शुक्रवार की सुबह यानी कि आज 19 तारीख को परीक्षा से पहले ही इस विषय का पेपर लीक हो गया था, ठीक है। इसी, इस, इसी के बाद बोर्ड ने यह निर्णय लिया है कि विद्यालय माने बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष, अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि अब परीक्षा जो होगी वो 8 मार्च को होगा, ठीक है। 8 मार्च को दोबारा परीक्षा होगी। तो यहाँ पे है, अगर स्टूडेंट जो है, स्टूडेंट के लिए और अच्छा खबर है कि जिसका पेपर अच्छा गया था और चीटिंग नहीं किया था उसके लिए दोबारा भी मौका मिल रहा है कि अच्छे से पढ़ करके वो पेपर दे सकते हैं। और जिसका पेपर ख़राब गया था उसके लिए भी बहुत अच्छा मौका है, वो बहुत अच्छा पेपर दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये आप बच्चे के ऊपर मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है, बाकी का सब कुछ पता चल ही चुका है। और ये बता दें कि आने वाला जो पेपर होगा वो भी उतना हार्ड नहीं होगा, नॉर्मल सा ही रहेगा, लेकिन आपका सारा का सारा पेपर चेंज रहेगा, ठीक है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और आगे भी पढ़ कर दिखाते हैं, samajik vigyan का पेपर लीक होने के बाद सोशल मीडिया के जरिए पूरे बिहार में वायरल हो गया, ठीक है। इसी मामले को विक्षेप विपक्ष नेता तेजस्वी यादव, जैसे कि मैंने बताया कि इसका अहम भूमिका है तेजस्वी यादव का। तेजस्वी यादव ने विधानसभा में उठाया कि उन्होंने आरोप, आरोप लगाया कि बोर्ड की इतनी तैयारी के बाद भी मै-, मैट-, मैट्रिक परीक्षा के प्रश्न लीक हो जा रहा है। इसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पत्रकारों को बताया कि हमें इसकी जांच का आदेश, आदेश दे दिया है। इस, इस मामले, इस मामले में दोषी होंगे उनको सख्त, उनको सख्त कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। तो जो लीक करवाया था पेपर, I mean जो लीक किया था उसका तो पता नहीं, उसका तो इस बार अच्छे से बैंड बजने वाला है। तो दोस्तों चलिए दोस्तों मिलते हैं बहुत ही जल्द आपसे अगले वीडियो में। फिलहाल के लिए जय हिंद।